नमस्कार दोस्तों, sharan classes में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Bihar ESI exam के बारे में कि आपको क्या-क्या गलतियां नहीं दोहरानी है, जो कि bihar daroga के मेंस एग्जाम में काफ़ी लोगों ने, काफ़ी स्टूडेंट्स ने दोहराई है और काफ़ी छात्रों ने गलती जो की है उस गलती से आपको बचना है। तो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में कि वो क्या-क्या गलतियां आपसे हो सकती हैं। काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे कि सर ये मेरा गलती हो गया, वो हो गया, तो इसलिए मैं आप लोगों को आज ही समझा दे रहा हूँ क्योंकि आप लोगों का कल एग्ज़ाम है। तो ध्यान से समझ लीजिए कि क्या-क्या आप लोगों को नहीं करना है और वीडियो को ध्यान से देखें। लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन और एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए दोस्तों, आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट थिंग मैं बताना चाहता हूँ कि क्या-क्या आप लोगों को ध्यान से करना है। तो सबसे पहला जो आपको है पॉइंट ये है आपको रिच बिफोर रिपोर्टिंग टाइम, यानी कि आप लोगों को एग्जाम सेंटर पे अपना जो रिपोर्टिंग टाइम है साढ़े आठ बजे, उससे थोड़ा सा पहले ही पहुंच जाना है, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो कि एग्ज़ाम में लेट से पहुंचते हैं, जिसके कारण उनको काफ़ी हेजिटेशन हो जाता है, काफ़ी घबराहट होने लगता है और वो एग्ज़ाम में हड़बड़ी में थोड़ा गलती कर बैठते हैं। तो इसलिए ऐसा कुछ नहीं करना है, आप अपने एग्ज़ाम सेंटर पर टाइमली पहुंच जाएं, साढ़े आठ बजे से पहले भी पहुंच जाएं, कोई दिक्कत नहीं है, बट ज़्यादा लेट नहीं होना चाहिए। हो सकता है साढ़े नौ बजे तक आपको एंट्री मिलेगी, साढ़े आठ से साढ़े नौ, बट आप पहले पहुंच जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आप थोड़ा देर पहले पहुंचेंगे तो रिलैक्स कर लीजिएगा ताकि आपका बॉडी जो है वो शांत हो जाए। उसके बाद आराम से अपना रोल नंबर, रूम नंबर सब मिला करके अपने कॉलेज में एंट्री ले लीजिए और अपने रूम में जा कर के आराम से थोड़ा बैठ करके रेस्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपने, आपको जैसा जैसा इंस्ट्रक्शन मिलता जाएगा वैसे करिएगा, बट आप जो अपने एग्ज़ाम सेंटर पे है वो आपको टाइम से पहुंच जाना है। ये आपका सबसे पहला जो पॉइंट था। अब हम जान लेते हैं रीड इंस्ट्रक्शन केयरफुली, यानी कि जो भी इंस्ट्रक्शंस दिया जाएगा आपको, यानी कि देखिए दोस्तों होता क्या है कि bihar daroga के मेंस एग्जाम में आपको एक इन्वेलप दिया गया था, ठीक है। इन्वेलप को खोल करके उसमें बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस लिखा था, तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने उससे अच्छा से पढ़ा नहीं और उसे गलत, उसमें मतलब कि गलती कर बैठा। तो इन्हीं सारी चीज़ों से आपको बचना है। जो भी इंस्ट्रक्शंस हो उन्हें पहले ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद अपने पेन को उस पर यूज़ करिए, उसके बाद जो लिखना है उसे लिखिए, बट पहले आपको जो भी इंस्ट्रक्शन हो, जो भी निर्देश हो, दिशा निर्देश हो, उसे अच्छे से पढ़ लेना है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ था। अगला है write name and sign on envelope. यदि आपको दरोगा मेंस के एग्ज़ाम के तरह इसमें भी एक इन्वेलप दिया जाएगा तो आप उस इन्वेलप को खोल लीजिएगा। इन्वेलप को खोलने के मतलब कि ऊपर भी में ही इन्वेलप के ऊपर में आपको एक नीचे में बॉक्स दिया होगा जहाँ पर आपको अपना नाम भी लिखना है, रोल नंबर लिखना है और सिग्नेचर करना है। तो सबसे पहले आप अपना रोल नंबर, नेम वगैरह जो भी हो, साइन वगैरह करना हो, पहले उसको साइन कर लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स ने क्या किया कि लिफाफा खोला, इन्वेलप खोला, उसके बाद उसे साइड रख दिया और भूल गए कि उसमें कुछ लिखना भी था, साइन भी करना था। और भी और फिर आपका जो इन्वेलप है वो जल्दी ही दस पंद्रह मिनट के बाद जो टीचर होंगे आपके वो आपको एग्ज़ाम में जमा करा लेंगे आपका जो इन्वेलप रहेगा। तो इसलिए आप खोलने से पहले ही आराम से अपना सिग्नेचर कर लीजिएगा उसके ऊपर और अपना रोल नंबर को मिला करके लिख लीजिएगा, क्योंकि बहुत लोग कमेंट्स आए हैं उनका छूट गया है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये था। अगला है फिल रोल नंबर केयरफुली, और उसके बाद जो उसको सर्कल करना है उसको भी ध्यान से करना है। देखिए दोस्तों, बहुत लोगों के इस बार मेंस में गलती हुए हैं कि उन्होंने अपने रोल नंबर में जो जो बॉक्स में पहले आपको रोल नंबर लिखना होता है, फिर उसके नीचे जो सर्कल रहता है उसमें आपको गोल करना रहता है। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने अपना बॉक्स में भी गलती कर दिया है और साथ ही साथ जो सर्कल करना है उसमें भी गलत किया है। तो इन चीज़ों से आपको बचना है। आपको करना क्या है कि अपने रोल नंबर को पहले एक दो बार पढ़ लीजिए, उसके बाद उसको बॉक्स में लिखिए, ध्यान से रख लिखना है आपको। ऐसा तो नहीं कि एक घंटा रहेगा, आराम से आपको समय रहेगा, आराम से लिखिएगा। पहले रोल नंबर लिख लीजिएगा, उसके बाद उसके नीचे जो है आपको जहाँ पे सर्कल करना होगा वहाँ पे पहले हल्का हल्का डॉट दे दीजिएगा कि आपको किस किस सर्कल में आपको गोल करना है। हल्का हल्का डॉट दे दीजिएगा, उसके बाद आपको जो है सर्कल करने में प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको पता रहेगा कि किस किस सर्कल में सर्कल करना है। तो ये सारी चीज़ें थी आपको, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ था। उसके बाद है रीड क्वेश्चंस केयरफुली। देखिए जब आपको जब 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 आपको क्वेश्चन पेपर खोलने का मौका दिया जाएगा, मतलब बोला जाएगा बोला जाएगा कि आप अपने क्वेश्चन पेपर को खोल सकते हैं, तो क्वेश्चन पेपर खोलने के बाद आराम से क्वेश्चंस को पढ़िए। उसके बाद देखिए बहुत लोग होते हैं कि तुरंत क्वेश्चन पढ़ें और गोल करना स्टार्ट कर दिए, ऐसा नहीं करना है। उससे क्या होगा कि हो सकता है कोई क्वेश्चन में आपको कन्फ्यूज़न हो, कोई क्वेश्चन गलत हो जाए, लेकिन आप उसको पहले अगर रंग लेंगे, पहले ही गोल कर लेंगे, सर्कल कर लेंगे, तो फिर आप उसे चेंज नहीं कर सकते हैं, तो वो आपका एक गलत हो जाएगा, साथ ही साथ निगेटिव मार्किंग में भी चला जाएगा। तो आपको करना क्या है कि जिस क्वेश्चन में आप बिल्कुल ही कन्फर्म है, सबसे पहले उसे सर्कल करिए। उसके बाद जितना भी आपसे पहले अटैम्प्ट में बनता है उतने ही लोग उतने ही क्वेश्चन को सर्कल करें, बाकी क्वेश्चन को टच नहीं करना आपको। फिर उसके बाद जब सेकंड अटैम्प्ट में आप जब जाएँ, तब उसमें आप जो भी डाउट हो उसे आराम से अपना सोच समझ करके फिर अपना सर्कल करें। और जिस क्वेश्चन पर मतलब जो भी आपको आंसर पता है वो क्वेश्चन का जो ऑप्शन है उससे आप हल्का सा डॉट दे दीजिए और लास्ट में उसे आप सर्कल कर लीजिए। इससे आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, आपको बार बार क्वेश्चन पेपर ढूंढना नहीं पड़ेगा। और वैसे भी क्वेश्चन पेपर पे आपको टिक तो लगाना नहीं रहता है, तो इसलिए मैंने आपको एक सुविधा के लिए बता दिया कि पहले क्वेश्चन पढ़िए, जो भी उसका आंसर है उस आंसर के ऑप्शन को आप अपने ओ एम आर पर हल्का सा डॉट दे दीजिएगा, इससे पता चलेगा कि आपको ये वाला जो सर्कल है उसे कलर करना है। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि मैंने आपको बताना था, क्योंकि बहुत सारे लोगों के दरोगा मेंस एग्जाम में गलती हो गया है। काफ़ी लोगों के मार्क्स काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, बट उनका जो है ओ एम आर में गलत गलत रोल नंबर लिखा गया, गलत सर्कल हो गया। तो इन्हीं सारी चीज़ों से बचिएगा दोस्तों, क्योंकि देखिए सिलेक्शन होना ना होना तो खैर बाद की बात है, बट आप अपना ओ एम आर सीट गलत कर दें, आप कहीं सिग्नेचर करना भूल जाइए तो खैर बहुत बड़ी बात हो जाएगी। इसलिए इन सारी चीज़ों को ध्यान रखिएगा। यदि आपको कोई और भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.